बड़खल विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी vijay pratap ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि दस साल सत्ता में रहने के बाद मेट्रो का एक पिलर जो ना लगवा सके वो आज बड़ी बड़ी बातें करते हैं और सिर्फ झूठ बोलने का काम करते हैं। कांग्रेस प्रत्याशी vijay pratap गांधी कॉलोनी में जनसंवाद करने के लिए लोगों के बीच पहुंचे थे। vijay pratap ने कहा कि जब हरियाणा में कांग्रेस की सरकार थी उस समय फरीदाबाद से ऐसी चौधरी मिनिस्टर थे और उन्होंने मेडिकल कॉलेज बनवाया और आज उसको बनवाने का बीजेपी दावा करती है। उन्होंने कहा कि बीजेपी की एक बड़ी रैली हुई थी जिसमें गृह मंत्री अमित शाह आए थे, वो भी यहां झूठ बोलकर चले गए कि जितने भी हरियाणा में बड़े बड़े काम या फरीदाबाद में विकास हुआ है बीजेपी सरकार ने किए हैं। vijay pratap ने कहा कि जनता को सब पता है, दस साल में उनकी सरकार ने कुछ नहीं किया। जो काम हुए हैं हुड्डा सरकार में और उस साल में हुए हैं, दो हज़ार चौदह से पहले हुए हैं ये काम। आज प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं, ये सबको दिखता है कि काम किसने किया।
देखो ऐसा है, झूठ बोलने की तो कोई लिमिट ही नहीं है। मैंने अभी आपको एग्जाम्पल दिया, जब इनके नेता अमित शाह ही आके झूठ बोल गए कि भाई E S I medical college इन्होंने बनाया था, बना था इसी चौधरी साहब के टेन्योर में, वो मिनिस्टर थे तब। इतना बड़ा झूठ, इतना बड़े हॉस्पिटल का जो आदमी झूठ बोल सकता है तो सड़कों का, गड्ढों का, सीवर का तो रोज ही बोलेगा।
अच्छा, आप गांधी कॉलोनी है?
दूसरा दूसरा प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं है।
हाँ।
जिस दिन चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी ने सत्ता इनको दी कांग्रेस ने दो हज़ार चौदह में, हरियाणा पे सत्तर हजार करोड़ का कर्ज था, लेकिन सत्तर हजार करोड़ कर्ज था, हरियाणा <coughs> रोजगार में नंबर एक था देने में, पर कैपिटा इनकम में नंबर एक था, लॉ एंड ऑर्डर में नंबर दो था, खिलाड़ियों को सम्मान और पुरस्कार पैसा देने में नंबर एक था, किसानों को फसल का पैसा और टाइम से देने में नंबर एक था। आज इन्होंने हरियाणा को पाँच लाख करोड़ का कर्जदार बना दिया है, बेरोजगारी में बेरोजगारी में नंबर एक कर दिया है।
और चलिए इन्हीं खबरों के साथ इस बुलेटिन में।